A very good morning to all of you. So friends, आज का जो हमारा वीडियो है ये M A first semester paper fourth का ये जो ए पार्ट है, आपको मालूम है कि ये आपका पेपर फोर्थ ए और बी दो सेक्शन में है और ये इलेक्टिव है, सो आपको एक ही चूज़ करना है। सो, आज के वीडियो में हम ये पेपर फोर्थ का जो ए सेक्शन है Indian English literature poetry and drama, इसके जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसके आंसर के बारे में थोड़ा in a very short way हम डिस्कशन करेंगे। और इसके बाद आपको ये जो पीडीएफ है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो आइए देखते चलते हैं। सो, पहला आपका क्वेश्चन है interpret and describe the values and themes that appear in Indian English literature. So पहला आपका क्वेश्चन ही है हमारा Indian English Literature से के रिगार्डिंग। सो बेसिकली एक आपका इस पे लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा। सो, आपको Indian English Literature की हिस्ट्री क्या है, कौन-कौन से particular writers, uh, Indian English Literature में आते हैं और उन्होंने कौन-कौन सी मेजर थीम या इश्यूज अपने राइटिंग के थ्रू दिखाने की कोशिश की है या कौन-कौन से इश्यूज उठाए हैं, उस पर आपको वो सारी चीज़ें आपका इस सेक्शन में आ जाएगा ये Indian English Literature में। सो Indian English Literature या शॉर्ट में आई ई एल कहते हैं। इसमें ये क्या है, ये बॉडी ऑफ वर्क है जो उन राइटर्स के द्वारा लिखा जा रहा है जो रहते हैं इंडिया में, लेकिन वो किस लैंग्वेज में लिख रहे हैं, वो इंग्लिश लैंग्वेज में लिख, उन्होंने लिखा। सो, इसमें आपको स्टार्टिंग में थोड़ा इंट्रो देते हुए और पर्टिकुलर कौन-कौन से किस तरह से इसकी हिस्ट्री शुरू होती है, from the work of Henry Louis Vivian Derozio, Michael, Michael Madhusudan Dutt, ये सारे जो राइटर्स आए हैं, मतलब इन्हीं से इंडियन हिस्ट्री शुरू होती है। आपको ये सारा पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन देते हुए चलना है आगे। इसके बाद आपको जो पर्टिकुलर राइटर आए हैं और Indian English Literature की अगर हम बात करते हैं, सो जो पहली बुक है लिखी गई है किसी एक, किसी इंडियन के द्वारा इंग्लिश में, वो कौन सी है, वो है the travels of Deen Mahomed. ये ट्रैवल नैरेटिव है जो शेख दीन महोमेद के द्वारा लिखी गई है और ये कब पब्लिश हुई है, 1794 में इंग्लैंड में पब्लिश हुई है। सो इस तरह से आप लोग डिस्क्रिप्शन देते चलिएगा। इसके बाद कौन-कौन से particular genre Indian English Literature में आए हैं, सो जैसे कि हो गया the non fictional body of prose works consisting of letters, diaries, political manifesto, articles, speeches, philosophical works etcetera in Indian English literature of the nineteenth century and the early twentieth century is rich and varied.
इसके बाद आपको पर्टिकुलर कौन कौन से राइटर हो गए, जैसे स्वामी विवेकानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी, ये जो particular writers Indian English literature में जिन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन दिया है, सबका डिस्क्रिप्शन देते हुए उनके नाम का, साथ ही साथ उनके जो पर्टिकुलर वर्क हैं और उस वर्क के थ्रू उन्होंने क्या इश्यूज रेस किया है या क्या थीम दिखाने की कोशिश की है, आपको इसमें ये जो आपका क्वेश्चन है आपको इसी सारी, इन्हीं सारी पॉइंट्स को इसमें डालना है। फिर ये जैसे राजा राव हो गए, इनके, इनका इम्पोर्टेंट वर्क है कांथापुरा और the serpent of the rope, और इन्होंने ये इसमें दिया है ना, जैसे देखिए विच आर इनके जो ये वर्क हैं ये इंडियन है in terms of their story telling qualities. So इनका जो ये कांथापुरा है इसमें इन्होंने स्टोरी टेलिंग क्वालिटी को दिखाने की कोशिश की है। इस तरह से आप पर्टिकुलर सारे राइटर्स को दिखाते जाइएगा। क्योंकि मैंने ये Indian English Literature का पोर्शन थोड़ा सा लॉन्ग इसलिए ओके कर दिया है क्योंकि आपको हिस्ट्री भी मालूम होनी चाहिए, साथ ही साथ आप अगर इतना लेंदी नहीं, मतलब इस सारे डिटेल में नहीं पढ़ेंगे तो आपके माइंड में चीज़ें रहेंगी नहीं। सो, आपका ये Indian English Literature पे ये लॉन्ग क्वेश्चन जो बनेगा उसके लिए कंटेंट थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन आप लोग पढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत यूज़फुल होगा। फिर आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाँ, अगला क्वेश्चन है how did colonialism influence the development of Indian writing in English. किस प्रकार से कॉलोनियलिज्म ने इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश को इन्फ्लुएंस किया है। सो, इसमें कोई संदेह नहीं है कि जो कॉलोनियलिज्म ऑफ ब्रिटिश, जो ब्रिटिश का कॉलोनियलिज्म था उसने एजुकेशन और लिटरेचर पर बहुत ही ज़्यादा प्रभाव डाला है और ख़ास तौर से इसका प्रभाव हमको जो इन राइटर्स थे इंडिया के उन पे भी देखने को मिलता है। सो, इसका भी आंसर सफिशिएंट है, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। अगला है हमारा इंडियननेस क्या है, what is Indianness in Indian English. तो अगर हम पहले ये समझते हैं कि ये इंडियननेस है क्या। सो इंडियननेस क्या है, the quality of being Indian, कि हम भारतीय हैं, उसकी जो, उसके जो गुण हैं वो इंडियननेस को शो करता है, ये जो टर्म है। सो आप लोग इसको भी देखते चलिएगा। हम्म, इसके बाद है major characteristics of post independence Indian English poetry. So post independence Indian English poetry की कौन कौन सी मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, इसमें आप जो मेजर इंडियन इंग्लिश पोएट हैं और उनकी कौन कौन सी पोएम्स हैं या पोएट्री कलेक्शन है उसको डिस्क्राइब करते चलिएगा। इसके बाद हम देख लेते हैं हम्म, हाँ, अगला आपका क्वेश्चन ये दलित लिटरेचर के रिगार्डिंग है। सो जो दलित लिटरेचर का मेन फोकस क्या है या दलित लिटरेचर के कौन-कौन से मेन फीचर्स हैं। सो आपको मालूम होना चाहिए कि जो दलित लिटरेचर क्या है। दलित लिटरेचर वो साहित्य है या वो लिटरेचर है जो दलित के द्वारा लिखा गया है और किसके बारे में, उनके लाइफ के बारे में। सो दलित लिटरेचर ये शुरू कब हुआ? मैक्सिमम नाइनटीन सिक्सटीज़ में। और ये किस लैंग्वेज में से इमर्ज हुआ था? मराठी लैंग्वेज से ही पर्टिकुलर ये शुरू हुआ था और बाद में ये बंगला, हिंदी, कन्नड़ा और पंजाबी और सिंधी इन लैंग्वेजेस में अपीयर होता गया। सो, आप लोग इसको भी देख लीजिएगा कौन कौन से दलित लिटरेचर के मेन इश्यूज हैं, जैसे कि डिस्क्रिमिनेशन, अनटचेबल, अनटचेबल, ये सारे इश्यूज हैं। इसके बाद हमारा है अगला क्वेश्चन, हाँ ये जो आपका यूनिट सेकंड का है, से-, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, ये तीनों यूनिट आपके पोएट्री सेक्शन का है। इसमें ये रविन्द्रनाथ टैगोर का गीतांजलि, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये लॉन्ग क्वेश्चन मैंने तीन इसमें दिखाया था, लेकिन तीनों का मतलब वो क्वेश्चन एक ही बनेगा, बस उसको थोड़ा सा स्टार्टिंग में जो आता है आप स्टार्टिंग में दो चार लाइन अपना उसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पुटअप करके आप सारी चीज़ें इसी उसमें सीक्वेंस में डाल दीजिएगा, जैसा कि ये आंसर में मैंने दिखाया है। सो गीतांजलि क्या है, ये बंगाली में लिखा गया है और ये अगर हम इंग्लिश की बात, ये बाद में इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुआ है। सो गीतांजलि का इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या है, सॉन्ग ऑफरिंग। ये एक कलेक्शन ऑफ पोएम्स है, किसके द्वारा, बंगाली पोएट रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। इसके लिए टैगोर को नोबेल प्राइज भी मिला था। सो इसको भी आप लोग देख लीजिएगा। और इसकी जो मेजर थीम कौन-कौन सी है, सो मिस्टिसिज्म हमको देखने को मिलती ही है, साथ में theme of God, theme of nature, theme of humanity और थीम ऑफ डेथ, डेथ और थीम ऑफ लव, ये सारी पर्टिकुलर मेजर थीम है ये गीतांजलि की। अगला है हमारा what is the central idea of the poem love poem for a wife by A K Ramanujan. So A K Ramanujan की ये पोएम आपके सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है, love poem for a wife. So इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, ये एट स्टेंजा पोएम है जो फिर सेपरे-, अल-, अलग हम सेपरेटेड है कि, किसमें, अनइवन सेट्स ऑफ लाइंस में, ठीक। सो इसका भी आप लोग देख लीजिएगा, ज़्यादा हमें डिस्क्रिप्शन में नहीं जाऊंगी ज़्यादा उसको इसको बताने में, क्योंकि मे-, मेन पर्पज़ है कि आपको नोट्स प्रोवाइड कराना। फिर अगला क्या है, summary and critical appreciation of the poem exile from homecoming. So R Parthasarathy की जो पोएम आपके सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है एग्जाइल फ्रॉम होमकमिंग, सो इसका समरी और क्रिटिकल एप्रिसिएशन भी इसमें दिया गया है।
इसके बाद है आपका what does exile refer in the Parthasarathi poem. So Parthasarathi की पोयम जो एग्जाइल है, इसमें इनकी पोयम जो एग्जाइल फ्रॉम होमकमिंग है, इसमें एग्जाइल क्या रिफर करता है? सो एग्जाइल क्या रिफर करता है? A sense of alienation from his native place और फ्रॉम हिमसेल्फ। सो ये एक प्रकार का, अ, अलगाव दिखाता है, कहाँ से? अपने नेटिव प्लेस से का से और खुद से। अगला है आपका ये पालांक्विन बियरर्स बाय सरोजिनी नायडू, इसका क्रिटिकल अप्रिसिएशन है। सो, ये जो पालांक्विन बियरर है ये द सेप्टेड फ्लूट, ये कलेक्शन ऑफ सरोजिनी नायडू की कलेक्शन ऑफ पोएम्स है, उसकी ओपनिंग पोएम है palanquin bearer. So critical appreciation इसका भी देख लीजिएगा। अगला है आपका Kamala Das as a confessional poet with reference to an introduction. So an introduction इनकी जो पोएम है ये आपके सिलेबस में प्रिस्क्राइब्ड है। सो, इस पे भी लॉन्ग क्वेश्चन है। आपको मालूम होगा कि कमला दास ने अपने पोएम्स के थ्रू जो अपने आइडियाज़ थे उसको उन्होंने कन्फेस किया है और इनकी पोएम जो एन इंट्रोडक्शन इसमें आपके में प्रिस्क्राइब्ड है उसके रेफरेंस के थ्रू ही ये भी मतलब एक कन्फेशनल पोएम मानी ही जाती है। अगला देखते हैं हम। हम्म, हाँ, अगला है आपका pilgrimage poem by Shiv K Kumar. ये शिव के कुमार की है पिलग्रिमेज। इसकी भी समरी थोड़ा सा आप लोग देख लीजिएगा। एक्चुअली इसका कंटेंट भी ऑनलाइन हमें ज़्यादा नहीं मिलता है, इसलिए जो भी अवेलेबल हो सका है वो मैं करा दे रही हूँ। हाँ, इसके बाद ये आपका है, ये आपका यूनिट थर्ड फोर्थ, हाँ फिफ्थ और सिक्स्थ, ये ड्रामा का पोर्शन है। सो, इसमें भी देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सो, है कौन से, which technique is used by Tendulkar in the play silence the court is in session. So जो तेंदुलकर का प्ले है silence the court is in session, इसमें कौन सी टेक्निक यूज की है। और अगला है how silence the court is in session as a social satire, किस प्रकार से ये जो इनका प्ले है तेंदुलकर का silence the court is in session, ये एक प्रकार का सोशल सटायर है, कैसे आपको बताना है। या who is the protagonist in silence the court is in session. So ये जो इनका विजय तेंदुलकर का जो प्ले है silence the court is in session, ये एक मराठी प्ले है और ये परफॉर्म हुआ है सबसे पहले कब, 1967 में। ये प्ले लिखा गया है 1963 में। सो, इसको भी आप लोग देखते जाइएगा। हम्म, हाँ, अगला हमारा क्वेश्चन है what is the significance of the title of the play Final Solution. So ये महेश दत्तानी का जो प्ले है फाइनल सॉल्यूशन, इसका जो टाइटल का क्या सिग्निफिकेंस है इस पे है। इसके बाद है which character in the play Final Solution maintains a diary. कौन सा कैरेक्टर है play the sorry Final Solution में जो डायरी मेंटेन करता है। सो, इस ये जो प्ले है फाइनल सॉल्यूशन ये शुरू होता है दक्ष या हर्दिका, ये न्यूली मैरिड गर्ल है जो अपनी डायरी को लिखती है। सो, ये रहा आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और ये जो लास्ट है what are the chief characteristics of the play Tughlaq by Girish Karnad. So इसका आंसर मैंने नहीं दिया है, इसके जो लास्ट आंसर आपका है कि जो तुगलक इनका प्ले है इसके रिगार्डिंग मैं एक पीडीएफ आपको अलग से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका पीडीएफ अलग डाल दूंगी। ये जो लास्ट क्वेश्चन है और स्टार्टिंग का जो मैंने अभी आपको सारा बताया वो उसका पीडीएफ आपको अलग मिल जाएगा। सो, इसके बाद हमारा जो ये पार्ट बी है Indian English Literature का, उसका भी वीडियो फ्रेंड्स आपको मैं आज शाम तक या रात तक मैं प्रोवाइड करा दूंगी। Okay, thank you, thank you so much. अगर आपके पास कोई और क्वेरीज हो regarding examination so you can comment in comment box. Thank you, thank you so much. See you again.